हेलो दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक स्टडी फैमिली में आप सभी का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं। बात कर लेते हैं जो है आज की वीडियो को लेकर के। तो ये है आपका इंग्लिश। जी हाँ, आप लोग काफ़ी दिन से कह रहे थे, तो एसएसटी मैंने अभी थोड़ा सा जो है रोका है। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि एसएसटी अभी जो है जितने भी आ, उसमें सॉल्यूशन बचे हुए हैं वो नहीं करवाए जाएंगे, वो भी होगा। लेकिन इंग्लिश काफ़ी लोग काफ़ी दिन से बोल रहे थे, तो मैंने सोचा थोड़ा इंग्लिश भी आ, एक तरीके से पैरेलली लेके चलता हूँ। तो ये है इंग्लिश संपूर्ण हल प्रश्न पत्र, कंप्लीट सॉल्यूशन है जो है 2015 के क्वेश्चन पेपर का, deled 2nd Semester की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ। रही बात क्वेश्चन पेपर की, तो आपको जी हाँ, ये आपकी स्क्रीन है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ। अगर ये मोबाइल है, आपका लैपटॉप जो भी है, ये मोबाइल की स्क्रीन है, नीचे यहाँ पर ऐसे साइन बना होगा, ऐसे, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपका डिस्क्रिप्शन ओपन होगा, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा और कई सारे इंग्लिश के रिलेटेड वीडियोज़ भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन पेपर चेक करना है, डिस्क्रिप्शन में जाइए, क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं। बाकी सॉल्यूशन जो है आज मैं यहाँ पर बात करने जा रहा हूँ, तो वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा, 15-20 मिनट का वीडियो हो सकता है क्योंकि कंप्लीट सॉल्यूशन है इसमें जो है। और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अपने दोस्तों, अपने मित्रों, जो भी आपके सह, सहपाठी हैं उनके साथ में। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसमें आंसर्स ऑफ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। अगर मैं बात करूँ आपके बहुविकल्पीय सवाल के, तो आप सभी को पता होगा आपके क्वेश्चन अठारह क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसमें जो है। मैक्सिमम मार्क्स यानी कि जो आपका पूर्णांक होता है 25 होता है, एक घंटे का समय होता है आपके, 5 इसमें ऑब्जेक्टिव होते हैं आपके। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो 6 आपके जो है वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस यानी कि अति लघु उत्तरीय, और रेस्ट जो आपके होते हैं 12 से लेकर के 18 तक वो आपके जो है शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर आंसर नंबर 1। क्वेश्चन पूछा गया था, which of the following is also known as science of sound. ये जब मैं लाइव क्लास ले रहा था तो मैंने भी वहाँ पर पूछा था ये सवाल कि आ, कौन सा इनमें से जो है साइंस ऑफ साउंड यानी कि जो आपका ध्वनि का विज्ञान है उसके रूप में जाना जाता है। ऑप्शंस मैं पढ़े दे रहा हूँ, क्वेश्चन पेपर से भी आप देख सकते हैं कि आपका क्वेश्चन पेपर में कैसे आया था। रीडिंग, राइटिंग, स्पेलिंग और फोनेटिक्स। तो आपका जो आंसर होगा वो होगा फोनेटिक्स। थोड़ा एक्सप्लेनेशन के बारे में जान लेते हैं इसमें। हिंदी मीनिंग ऑफ फोनेटिक्स इसमें होता है हिंदी जो मतलब है फोनेटिक शब्द का। ध्यान रखिएगा, मैंने जितने भी आपके इसमें क्लिष्ट या कठिन शब्द हैं उसकी मैंने हिंदी बता दी है, बोल बोल दूंगा, लिख भी दिया है मैंने जो है, आप यहाँ से देख भी सकते हैं, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर भी कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, कोई भी सुझाव है, कोई भी अगर गलती आपको क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलती है तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए, फोनेटिक्स का मतलब होता है स्वर विज्ञान, ध्वनि विज्ञान, ध्वनि शास्त्र, आप जो भी बोलें। जब फोनेटिक्स को बात कर लेते हैं, is the branch of linguistic, यानी कि यह एक शाखा है भाषा विज्ञान की, ठीक है। That studies the sound of human speech, जो कि अध्ययन करती है मानव के एक तरीके से वक्तव्य का, स्पीच का। और in the case of sign languages, साइन लैंग्वेजेस मतलब जो आपका संकेतों के माध्यम से जो आप भाषा बोलते हैं, ठीक है, सांकेतिक भाषा, संकेतों से इशारे में जो आप बोलते हैं। The equivalent aspects of sign. उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट लिखा हुआ it is concern with the physical properties of speech, sound और साइंस, their physiological production. कहने का मतलब है ये कंसर्न करती है, मतलब एक तरीके से तरीके से के बारे में बात करती है, शारीरिक उत्पादन, फिजियोलॉजिकल प्रोडक्शन जो होता है आपका, जो ध्वनिक, श्रवण, शाब्दिक यानी एकॉस्टिक प्रॉपर्टीज़, यानी कि जो आप बोल रहे होते हैं वो गुण, ठीक है, ध्वनिक गुण, शाब्दिक गुण, इनको बताती है। ऑडिटरी परसेप्शन यानी जो आप ऑडिट जो है एक तरीके से जो आप ऑडियो के उसमें जो है उसका परसेप्शन मतलब एक तरीके से निष्कर्ष निकालना, परसेप्ट करना, जांच करना जो आप बोल सकते हैं। एंड न्यूरोलॉजिकल स्टेटस यानी कि तंत्रिका विकृति, इन सब चीज़ों के बारे में डील करती है, के बारे में बताती है, ठीक है। अब मैंने हिंदी लिख दिया है तो आपको समझ में आ जाएगा। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। Which of the following is in possessive case. देखिए जब मैं पॉजिटिव केस की बात करता हूं तो मैंने आपसे इसके पहले बोला था कि पॉजिटिव का मतलब ही हिंदी होता है मालिकाना या स्वामीगत, एक तरीके से मतलब खुद को, अपने आप को। तो जो माइन है मेरा, ये क्या बता रहा है, स्वामीगत टर्म को बता रहा है। ऑप्शंस में था I, you, me and mine, तो आपका माइन जो होगा वो पॉजिटिव केस होगा। यहाँ पर मैंने लिख दिया पॉजिटिव मालिकाना स्वामीगत केस शो ऑनरशिप। ये जो पॉजिटिव केस होते हैं वो शो करते हैं, वो बताते हैं आपके मालिकाना, आपके स्वामीगत चीज़ों या तथ्यों के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट इसमें लिखा है possessive case of noun pronoun shows ownership और एसोसिएशन। एसोसिएशन यानी कि संबद्धता एक तरीके से को बताता है। Nearly all nouns and indefinite pronouns show possession by editing with the S sound. This is spelled with the apostrophe plus N S. ध्यान रखिएगा जब आप कोई बात करते हैं, अभी यहाँ पर देखते हैं इसका मतलब क्या होता है। मैंने बोला कि editing with the sound S, यहाँ पर देखिए मैंने एग्जाम्पल लिखा हुआ है कि फ्रांसिस स्वेटर, यहाँ पर जो स्वेटर है ओन्ड बाय फ्रांसिस, फ्रांसिस का मालिकाना हक है स्वेटर पर, लेकिन फ्रांसिस जो मैंने लिखा ई के बाद ये एपोस्ट्रोफी का साइन होता है, ध्यान रखिएगा। फिर से मैं बता दे रहा हूँ आपका, जैसे मैंने लिखा ई और ये है एपोस्ट्रोफी फिर एस, ये एपोस्ट्रोफी के साथ में हमेशा लगेगा, आप एस ऐसे नहीं लगाएंगे, बिल्कुल इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। और जॉर्ज ग्रैंडफादर मतलब ग्रैंडफादर एसोसिएटेड विद जॉर्ज, एक मैंने बोला था कि ऑन्ड जो बताता हो एक तरीके से मालिकाना चीज़ को, और यहाँ पर जो है एसोसिएशन बताता हो, तो ग्रैंडफादर जो है एसोसिएट करते हैं किससे, जॉर्ज से। तो ये दोनों चीज़ें जो है आप बता सकते हैं, एग्जाम्पल में दे सकते हैं। विशेष ध्यान रखिएगा कैपिटल लेटर कहाँ से शुरू होना है, स्मॉल कहाँ से शुरू होना है। मैंने बोला फ्रांसिस नाम है, आप कैपिटल से शुरू करेंगे, स्मॉल पहला लेटर आपका जो है कैपिटल लेटर में होगा, बड़े अक्षरों में होगा, उसके बाद आप जो है स्मॉलर उसमें लिखेंगे, ठीक है। बिल्कुल भी आप ऐसे नहीं लिखेंगे एफ आर, बिल्कुल भी आप जी ओ ऐसे नहीं लिखेंगे, या आप, आप ऐसे नहीं लिखेंगे। आपने क्या किया, मान लीजिए सीधे सीधे आप एफ आर करके जो कैपिटल लेटर है उसमें नहीं लिखेंगे, जैसे लिखा है वैसे ही लिखना है, ठीक है। और दोस्तों मैं बीच बीच में बताता जा रहा हूँ कि आपका जो क्रैश कोर्स होगा वो जल्द ही शुरू किया जाएगा। आपका बिल्कुल हो सकता है दिवाली के बाद, समय है काफ़ी अभी एग्जाम में जो है, तो Unacademy Learning App बिल्कुल भी डाउनलोड करना मत भूलिएगा। मेरे नाम से आप सर्च कर सकते हैं वहाँ पे, वहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जो है यूट्यूब चैनल्स पे या जो भी होते हैं आप सब्सक्राइब करते हैं, ऐसे वहाँ पे आपको फॉलो करना होगा। जो भी मैं वीडियोज़ अपलोड करूँगा वो आपको नोटिफिकेशन उसकी मिल जाया करेगी। देखिए कई लोग हैं जो बोल रहे हैं Unacademy एक तरीके से आ, थोड़ा सही नहीं है यूज़ करने में और नहीं समझ पाएंगे या व्हाट जो भी बोलते हैं। दोस्त आप जब इलेक्ट आए होंगे यूट्यूब पे तो यहाँ भी आपको समझने में दिक्कत हुई होगी। काफ़ी अच्छा है Unacademy Learning App, एक बार आप जाइए जो है वहाँ पर धीरे धीरे सीख जाएंगे। आप जब उसकी चीज़ों की उसकी प्रॉपर्टीज़ को देखेंगे तो आपको खुद ही अच्छा लगेगा। बाकी आपके लेक्चर जो है क्रैश कोर्स के वहाँ पर जल्दी ही आपको मिलेंगे। और भी लेक्चर्स उसमें ऑलरेडी अपलोडेड हैं, तो रेट रिव्यू करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा वहाँ पे जो है कि आ, कैसे मैं पढ़ाता हूँ या क्या है, बिल्कुल भी वहाँ पर बताना मत भूलिएगा। आप इंडिविजुअली भी वहाँ से वहाँ पर जो है मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, इसमें पूछा था which letter is silent in the word gnat. G sorry वो तो मैंने पूरा पूरा बोल दिया, जी एन ए टी, ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो आपका वर्ड है वो है जी एन ए टी। इसमें पूछा है कि कौन सा साइलेंट है, तो जी जो है वो साइलेंट है। मैं बता दूं नैट, इसको जो प्रोनाउंशिएट करेंगे वो नैट प्रोनाउंशिएट करेंगे। इसका हिंदी अर्थ होता है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है कुटकी बोले आप, मच्छर बोले, पिस्सू है, बुनगा है, वन मक्खी या मसक, ये सारे इसके हिंदी वर्ड मतलब हो सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको नैट बोलेंगे। जैसे मैंने लाइव क्लास में सुनामी पूछा था तो T S U N A M I, वहाँ पर टी साइलेंट था। ऐसे आपके वर्ड्स जो है क्वेश्चन पेपर में पूछे जा सकते हैं कि कौन से साइलेंट है कौन से नहीं है। आंसर नंबर फोर इसमें है कि स्ट्रक्चरल अप्रोच रिलेट्स टू, जो स्ट्रक्चरल अप्रोच है यानी कि संरचनात्मक दृष्टिकोण एक तरीके से जो होता है किससे संबंधित है। वर्ड पैटर्न, सेंटेंस पैटर्न, ये आपका आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन ए और बी ये दोनों आपके आएंगे ऑप्शन सी में। सी ऑप्शन आपका दिया था बोथ ए एंड बी, तो सी वाला ऑप्शन सही होगा इसमें। स्ट्रक्चरल अप्रोच के बारे में मैंने बताया थोड़ा सा। The structural approach is technique wherein the learner masters the pattern of sentence, मतलब जो लर्नर होता है, जो सीखने वाला होता है, वो जो है पैटर्न ऑफ सेंटेंस यानी कि जो रूपरेखा होती है एक तरीके से आ, के तथ्यों के की चीज़ों को यानी कि वाक्यों की चीज़ों को सीखने का प्रयत्न करता है, प्रयास करता है। यहाँ पर देख लूँ मैं जो है एक कुछ आ, कुछ और पॉइंट्स हैं। Structures are the different arrangements of word in one in one accepted style और दी अदर। डिफरेंट अरेंजमेंट्स होते हैं किसके, शब्दों के, वर्ड्स के। यहाँ पर लिखा हुआ है it includes various modes of speech, various modes of in which clauses यानी कि खंड, अनुच्छेद, उपधारा जो भी बोले, फ्रेजेस यानी कि वाक्यांश और वर्ड माइट बी यूज्ड। आपके जो स्ट्रक्चरल अप्रोचेस होते हैं वो आपके क्लॉजेज को, आपके फ्रेजेस को, आपके वर्ड्स को, कुछ भी आपको आपके यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे लास्ट में देखिएगा selection and grading of the structures of pattern of sentence and vocabulary. जी हाँ, वोकैबुलरी आप शब्दों की बात करते हैं, पैटर्न ऑफ सेंटेंस, तो दोनों चीज़ें आपकी आ जाएंगी इसमें, सेंटेंस पैटर्न और वर्ड पैटर्न दोनों ही आपका जो है एक स्ट्रक्चरल अप्रोच में, एक जो है संरचनात्मक दृष्टिकोण में देखने को मिलेगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, काफ़ी आप लोग इसमें जो है डाउट में हैं। जी हाँ, Friday is the which week of the day. Question में पूछा था आपका, मैंने लाइव क्लास में भी पूछा था, मैंने बताया था छठा दिन, जी हाँ सिक्स्थ। तो कई लोग बोले कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ये कहता है और सर ये कहता है, वट एवर जो भी आप लोगों ने कमेंट किया, मैंने देखा उसको जो है, और मैं बता दूं हम लोगों को, जी हाँ, according to international standards I S O eight six zero one Monday is the first day of the week. बिल्कुल, आप जब उसके हिसाब से देखेंगे तो आपका ये छठे के बजाय सातवां दिन आएगा आपका फ्राइडे। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए आप लोग, although this is the international standards, several countries including the United States, Canada and Australia consider Sunday as the start of the week. आपका जो यूनाइटेड स्टेट्स की बात की जाए इंग्लिश को लेकर के, जो हम लोग एक तरीके से यूएस इंग्लिश पढ़ते हैं, तो यूएस वाले जो मानते हैं वही हम भी मानेंगे। जी हाँ, तो वहाँ पे क्या है, वो संडे को मान करके चलते हैं, तो संडे आपको कंसिडर करना पड़ेगा। और जी हाँ, आप जब गूगल पे सर्च करते होंगे तो ये जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की जो ये वेबसाइट खुल के आती है, तो स्टार्टिंग में इसने लिखा है कि संडे और मंडे आपका स्टार्टिंग डे हो सकता है। उसके बाद अंदर इसने लिखा है कि Monday is the first week. आपकी अगर डीएलएड में, चलिए यहाँ पर वो उसके बारे में बात कर लेंगे। From the spiritual perspective Sunday is considered the day of light, तो उसके हिसाब से भी संडे जो है आपका पहला दिन होगा। तो ओवरऑल मैं आप सभी को बता दूँ, आ, जो अब दी गार्जियन जो पत्रिका है जो यूएस की, वो भी संडे को ही स्टार्टिंग मानती है। तो बिल्कुल भी जब आपके क्वेश्चन पेपर में आएगा तो कोई भी कंफ्यूजन की बात नहीं है इसमें, जो है आपको संडे स्टार्टिंग मानना है और आपको छठा दिन ही लिखना है, ठीक है। अगर आप कोई और दिन लिखते हैं तो आपके एक नंबर माइनस हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें हम। ये आपका हो गया पांचवा क्वेश्चन नंबर सिक्स, यानी कि very very short type questions पे हम आ गए हैं। छठा, change the following sentence into passive voice. Active passive voice मैंने नहीं बताया है, बीच में ही मैं बता दूंगा, जो है एक दो लेक्चर की बात है, मैं कंप्लीट करवा दूंगा। इसमें लिखा है one should keep one's promise, तो आप प्रॉमिस शुड बी केप्ट या प्रॉमिस शुड बी केप्ट, इसका जो है पैसिव वॉइस हो जाएगा। डिटेल में मैं बता दूंगा कि एक्टिव और पैसिव वॉइस में आपका क्या कैसे करते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं question number seven, he got success in his attempt, या ऐसे ही होता है आपका he got success in his in his first attempt या वट एवर जो भी बोलते हो। यहाँ पर आपके क्वेश्चन पेपर में he got success in his attempt जो है दिया हुआ है। तो मैं बता दूं इसमें जब आपने गॉट यूज़ किया है पास्ट का, पास्ट जो है सेंटेंस इसमें एक तरीके से यूज़ हुआ है, या एक तरीके से आप बात सकते हैं कि भूतकाल यूज़ हुआ, प्रयोग में आया है, तो आप जो सक्सेस है वो भी, उसको भी आप जो है सेकंड थर्ड फॉर्म में रखेंगे, सेकंड फॉर्म में रखेंगे, ठीक है। तो ही सक्सेस नहीं, वहाँ पर वो सक्सीडेड हो जाएगा, ठीक है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। यहाँ पर गेट नहीं लिखा हुआ है, गेट जैसा कुछ आ, कुछ होता जो है तो आपका जो है यहाँ पर सक्सेस होता, लेकिन गॉट है तो आपका सक्सीडेड होगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर एट में आठवां सवाल, write the kinds of article and give at least one example of each. जी हाँ, तो आर्टिकल क्या होते हैं, definite article, indefinite article, the lack, the जो आपका होता है या दाब जो भी प्रोनाउंसिएट करते हो, डेफिनेट इंडेफिनेट ए एन की बात करते हो, तो कृपया वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को चेक करें, यहाँ पर भी लिखा हुआ है। वहाँ पर वीडियो में मैंने अलग से बताया हुआ है कि आपका जो डेफिनेट और इंडेफिनेट आर्टिकल्स क्या होते हैं विद एग्जाम्पल। वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, आर्टिकल्स आपके पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में है complete the sentence with suitable articles, यानी कि आर्टिकल का यूज़ करके आपको सेंटेंस कंप्लीट करना है। देखिए सेंटेंस लिखा हुआ the garden had dot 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 apple tree dot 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 orange tree and dot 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 guava tree. इसमें आपको फिल करना है सूटेबल आर्टिकल को। The garden had an apple, A आपका किससे शुरू हो रहा है, मैंने बोला था ए आपका जो है ए ई आई ओ यू, स्वर की जब बात होती है, जी हाँ जब स्वर की बात होती है ए ई आई ओ यू, आप ए या एन का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर मैंने एन लगा हुआ लगाया हुआ है। ए ई आई ओ, ओ आया, यहाँ भी आपका एन लगा है, और जी आपका जो है जो कि व्यंजन में चला गया, तो आप जो है यहाँ पर मैंने आ लगाया है, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्लीट सेंटेंस आपका लिखा हुआ है। मैंने यहाँ पर जब आप बात करेंगे ना आ, इसकी आर्टिकल्स को लेकर के, जो वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ पर मैंने सारी चीज़ें बताई हैं आपको कैसे कहाँ पे क्या यूज़ करना है। कुछ सेंटेंस होते हैं, यूनिवर्सिटी है, यूरोपियन है, तो वहाँ पर जो है आपका एन के बजाय आ लगता है या जो भी है, सारी चीज़ें मैंने वहाँ पर बताई हैं, तो आपको वहाँ से मिल जाएगा विद एग्जाम्पल। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन के बारे में बात कर लेते हैं। सिंपल सा सवाल, आवर नेशनल फ्लावर, ठीक है, which is our national flower, ये आपका सिंपल सा पूछा था। लोटस होता है आपका, कमल, पंकज, नीरज, आप कुछ भी बोलें, समानार्थी शब्द भी पढ़ लीजिए यहाँ से, ठीक है, सिनोनिम्स इसके जो है हिंदी में, तो ये आपका जो है आंसर हो गया। Question number eleven, write the following figures in words. जी हाँ, आप लोग हमेशा देखते आए हैं कि फोर्टी बोला कि फोर्टीन बोला, पता नहीं चला जो है, और स्पेलिंग भी जो है आ, मतलब आजकल के उसमें अगर मैं मैसेजिंग और उसकी बात करूँ या इस एरा में जो है तो शॉर्टकट का ज़माना है एक तरीके से, तो बिल्कुल ये आप ही लोगों के लिए है कि आपको इसकी स्पेलिंग भी आनी चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है फोर्टी फोर्टीन लिखा है, तो आप फोर्टी बिल्कुल भी मत लिखिएगा, फोर्टीन है ये, F O U R T double E N. ये नाइन्टी सेवन लिखा हुआ है N I N E T Y S E V E N seven, और ये है forty nine F O R T Y N I N E. तो स्पेलिंग आप विशेष ध्यान रखिएगा कि आपका one two three four ten तक सबको आएगा, उसके आगे दिक्कत हो जाती है। फोर्टी फोर्टीन में या आपका जो है थर्टी थर्टीन में ऐसे जो आपके वर्ड्स देखने को मिलते हैं या जो है फिगर्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, तो ऐसे भी सवाल आपके पूछे जाते हैं। Question number twelve, difference between noun and pronoun. बिल्कुल डिस्क्रिप्शन चेक करिएगा, जब भी मैं ऐसे बनाऊँ तो आप समझ जाइए डिस्क्रिप्शन की मैं बात कर रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक करिएगा। आपका ऐसे होता है, ये है आपका जो है वीडियो, यहाँ पर नीचे ऐसे साइन बना होगा, उस पर क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन पूरा खुल जाएगा। कई सारे लिंक्स दिए हुए हैं डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर वालों के लिए, कई सारे वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, और आपके सेकंड सेमेस्टर के जो है Lectures भी वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। जी हाँ। Question number thirteen, correct the following sentence. इसको सेंटेंस को करेक्ट करना है, किसमें करना है वो देखते हैं। यहाँ पर लिखा the sceneries of Kashmir are charming. ध्यान रहे सीनरीज जो है ये आपका जो सीनरी वर्ड है ये पहले से ही प्लूरल में है, तो इसको ई एस या एस लगाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये हो जाएगा the scenery of Kashmir is charming.
उसके बाद है cattles are grazing in the field, तो कैटल्स नहीं, आपका कैटल ही जो है वो प्लूरल में है, बताता है कई सारे जानवरों को या झुंड को जो है, तो cattle are grazing in the field होगा, कैटल्स नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपका जो है करेक्शन इसमें करना था। चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 14। इसमें था Gandhi ji was the greatest leader of India, comparative. जी हाँ, जो 14 में सवाल पूछा था मैं पढ़े दे रहा हूँ। Transform the following sentence by changing the degree of adjective. Degree of adjective को चेंज करके बोला है, ये भी मैं पढ़ा चुका हूँ आपको। अगर वीडियो लिंक में तो मैंने दिया ही है, बाकी आप इंग्लिश की प्लेलिस्ट चेक करेंगे DElEd 2nd Semester की, वहाँ भी आपको वीडियोस मिल जाएंगे। Gandhi ji was the greatest leader of India comparative में, तो Gandhi was greater than any other leader of India. कहते हैं ही इज़ मतलब too good than any other boys in the class, ऐसे करके जब बोलते हैं, कहने का मतलब है आप कंपेयर कर रहे होते हैं, और यहाँ पर कंपेरेटिव में ही जो है देखना है, चेंज करना है। Very few games are so popular as cricket in the world, इसको सुपरलेटिव डिग्री में, सुपरलेटिव आपका हमेशा जो है आप जो है एक तरीके से यहाँ पर देखिए cricket is one of the most होगा, जी हाँ, one of the most popular games in the world, ये आपका सुपरलेटिव डिग्री में चेंज होगा। वीडियोस आप देखेंगे Lectures का, तो मैंने सुपरलेटिव, कंपेरेटिव और जो भी डिग्रीज होती हैं या डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव्स उनके बारे में बताया हुआ है डिटेल में। Question number 15, complete the spelling, एकदम सिंपल सी स्पेलिंग था आपका, ये I N T, उसके बाद ये दे दिया था तो इंटरमीडिएट हो जाएगा, दो डॉट भरने थे, ये आपका कैरेक्टर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा जो है आपको इसमें फिल करना था, और ध्यान रखिए ये आपके जी, जी हाँ एक एक नंबर का था, दो दो मार्क्स के, आ, दो मार्क्स के मतलब एक नंबर का आपका ऊपर वाला, एक नंबर का ये, क्योंकि मैं अभी शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस की बात कर रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 से आपका जो है शॉर्ट टाइप का क्वेश्चन शुरू हो गया है। चलिए बाकी ये आपका जो है मैं बीच बीच में बताए दे, देता हूँ कि आप लोग भी जो है ध्यान रखिएगा। लर्निंग ऐप Unacademy जो है लर्निंग ऐप Download करने का। क्वेश्चन नंबर 16 में है transform the following sentence into negative. Negative में चेंज करना है, as soon as the teacher entered the student stood up, no sooner had teacher entered than the students stood up. इसमें अगर आपको कोई और देखने को मिलता है नेगेटिव में चेंज करने का तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे हिसाब से ये जो है वो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट है इसमें he is too old to work hard, he is so old, यहाँ पे लिखा है he is too old to work hard, कहने का मतलब वो इतना बूढ़ा है कि वो काम नहीं कर सकता, ठीक है, मतलब कठिन काम। तो he is so old, वो बहुत बूढ़ा है, सॉरी बूढ़ा है या बुजुर्ग है, that he can not work hard, इसलिए वो काम नहीं कर सकता। तो आपका नेगेटिव में चेंज होकर आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 17, इसमें पूछा था कि 4 skills of the language learning. जी हाँ, 4 स्किल्स के बारे में पूछा है लैंग्वेज लर्निंग को लेकर के। तो मैं बता दूं जो है लैंग्वेज लर्निंग की जो स्किल्स होती हैं यहाँ पर मैंने चारों लिख दी हैं, थोड़ा थोड़ा मैं उनके बारे में बता देता हूँ। Development of listening, development of speaking, development of reading and development of writing. ठीक है, आपका सुनना, आपका बोलना, आपका पढ़ना और आपका लिखना, यही आपकी जो है लैंग्वेज जो है लर्निंग होती है। आप हिंदी की बात करें या इंग्लिश की बात करें, तो किस तरीके से आप सुन रहे हैं चीज़ों को, कुछ खास नहीं है इसमें, आप अपने आप से लिख सकते हैं डेवलपमेंट ऑफ लिसनिंग उसमें।
स्किल में किस तरीके से आप चीज़ों को सुन रहे हैं, कितनी केयरफुली सुन रहे हैं और फिर उसको आप जो है बोल रहे हैं या उसके बारे में आप लिख रहे होते हैं, या आप जो है कुछ कितनी अच्छी तरीके से जो शब्दों का चयन है, जो सिलेक्शन ऑफ अप्रोप्रिएट वर्ड्स है, ठीक है, या सिलेक्शन ऑफ एक तरीके से गुड वर्ड्स जो आपके हैं, या एक तरीके से जो रीजनल वर्ड्स हैं, यानी कि तार्किक शब्दों का चयन करके आप कैसे बोल रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपकी लैंग्वेज लर्निंग में आती हैं, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 17 हो गया। और इसमें क्वेश्चन नंबर 18 था, 18, उसमें आपका जो है जो है चीज़ों को फिल करना था। तो नेक्स्ट जो आपका 2016 का मैं बताऊंगा उसमें मैं अलग से उसको बता दूंगा कि आपका 18 वो जो है क्वेश्चन नंबर का जो है आंसर कैसे होगा। उसमें कुछ सेंटेंस पैराग्राफ दिया हुआ था, उसमें आपको वर्ड्स जो है फिल करने थे। तो मित्रों बस इतना ही था आज के वीडियो में। उम्मीद करते हैं जो है इंग्लिश का जो 2015 का मैंने एक्सप्लेनेशन दिया है, जो आंसर दिए हैं वो आपको सही अच्छा लगा होगा। शेयर ज़रूर करें व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप पे। कोई भी अगर इसमें गलती आपको देखने को मिलती है तो स्वागत है, मुझसे भी गलतियां हो सकती हैं, मैं बार बार कहता हूं, तो आप कमेंट में बताएं उसके बारे में, नेक्स्ट उसमें सुधार करने की कोशिश की जाएगी। बाकी जल्दी मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।